हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने C M F phone one Android mobile phone में आप आपके मोबाइल फ़ोन का वाईफाई अगर connected होने पर भी no internet की उसमें प्रॉब्लम आ रही है ना, तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, सबसे पहले तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन को ना एक बार रीस्टार्ट कर लेना है, ठीक है। अगला काम ये करना है कि आपके मोबाइल फ़ोन की नेटवर्क सेटिंग को आपको रीसेट करना है। इसके लिए फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज ओपन करेंगे तो इसमें सबसे ऊपर सर्च सेटिंग पर टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है, ठीक है। तो आपको नीचे की साइड में एक ऑप्शन मिलेगा ये वाला रीसेट मोबाइल नेटवर्क, इसे टैप करना है। अब इसके अगले पेज में रीसेट मोबाइल नेटवर्क पे दोबारा टैप करना है तो आपका ये पेज आएगा। इसमें आपको रीसेट सेटिंग का ये ऑप्शन टैप करना है। अब देखिए इस वाले पेज में मोबाइल फोन का स्क्रीन लॉक एंटर करना है, ठीक है। अब यहाँ पे इसे राइट क्लिक करना है। आपको अगले पेज में रीसेट सेटिंग का ये ऑप्शन दोबारा टैप करना है तो आपको नीचे लिखा हुआ आ जाता है network setting have been reset. इस तरीके से आप मोबाइल फोन की सबसे मोबाइल फोन की नेटवर्क सेटिंग को आप रीसेट कर दीजिए, ठीक है। अब देखिए अगला काम ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फोन में ना ये फाइल का ऐप मिलता है, इस फाइल के ऐप को ओपन करना है, ठीक है। इस फाइल के ऐप के अंदर आपको ना नीचे की साइड ऐप्स का ये ऑप्शन टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सिस्टम ऐप लिखा है ना, सिस्टम ऐप पे टैप करना है। अब देखिए इस पेज में आपको नीचे आना है इस तरीके से, ठीक है, नीचे आना है और यहाँ पर आपको ना नीचे की साइड आएंगे तो एक ऑप्शन आपको देखने के लिए मिल जाता है। आपको यहाँ पर ये ये नथिंग ओ एस का नथिंग ओ एस पे टैप करना है। अब देखिए इस वाले पेज में स्टोरेज एंड कैच पे टैप करना है। अब यहाँ पर आपको ये क्लियर कैच का ये ऑप्शन है, इसे टैप करना है तो आपका ये कैच के साथ वाला ये डेटा ना जीरो हो जाता है। इसका मैंने पहले से क्लियर कैच कर रखा है इसलिए हाईलाइट नहीं हो रहा है, ठीक है ना। अब तो देखिए मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आप यूज़ करेंगे ना, इससे आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए प्रोसेस तरीकों से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है ना, तो आपको करना क्या है, देखिए आपने जिस कंपनी का जिस कंपनी का आपने वाईफाई कनेक्शन ले रखा है ना, उस कंपनी के सर्विस प्रोवाइडर को आपको कॉन्टैक्ट कर लेना है, क्योंकि ये लास्ट ऑप्शन बचता है, नहीं तो मेरे बताए हुए तरीकों से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है।